हेलो दोस्तों, मेरा नाम Sunny और, और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung मोबाइल्स में कीबोर्ड की एक ऐसी सेकंड ऐसी सेटिंग बताने वाला हूँ जो आपको बहुत यूज़फुल होगी, जिसका नाम रखा गया है, जिसका बोलते हैं कर्सर मूविंग, कर्सर से कीबोर्ड को मेंटेन करना। जैसे कि मान लीजिए आपने कोई टाइप करा है, कोई जैसे आपने कोई भी नाम लिखा हो, उसमें कोई गलती हो गई है, तो पहले आपको क्या करना पड़ता था, पॉइंट करना पड़ता था स्पेशली उसको जाके, और फिर जाके आपको एडिट करना पड़ता था। मैं आपको ऐसे टिक बताऊंगा जिससे आप कर्सर से उसको मूव कर सकेंगे और उसको यूज़ कर पाएंगे अपने मोबाइल में, Samsung के मोबाइल के लिए स्पेशली सेटिंग है। तो चलते हैं दोस्तों आगे।
उसका यूज़ कैसा है, फिर उसके बाद बताऊंगा आप उसको कैसे इनेबल कर पाएंगे। तो सबसे पहले मैंने एक डेटा बना के रखा है अपने Samsung नोट में। ये नोट बना के आप देख रहे हैं ये कर्सर यहाँ ब्लिंक कर रहा है। अब मैं चाहता हूँ ये कर्सर थोड़ा ऊपर चले जाए। पहले क्या करना पड़ता था, मुझे यहाँ पर टैप करना पड़ता था कर्सर ले जाने के लिए, और कभी कभार वो सही जगह टैप नहीं हो पाता था। तो मैं कर्सर से कैसे उसको मूव करूँ, तो उसके लिए कुछ नहीं करना है, मेरे को यहाँ थोड़ी देर स्पेस को दबा के रखना है। ये आप देख रहे हैं Cursor Control आ चुका है। अब मैं इसको जहाँ भी मूव करूँगा ये इजीली मूव होता जाएगा। आप देख रहे हैं जहाँ जहाँ मैं नीचे ऊपर कर रहा हूँ तो ये ऑटोमेटिकली ऊपर एडजस्ट होता जा रहा है, जहाँ चाह रहा हूँ वहाँ पर ये एडजस्ट हो जाएगा। तो ये Cursor Control फीचर है, ये Samsung के mobile पे Samsung keyboard में ये प्री इंस्टॉल होता है, बस आपको उसको इनेबल करना रहता है। तो उसको इनेबल कैसे करेंगे तो उसके बारे में बताता हूँ मैं आपको। ये आपने देख लिया कितना अच्छा फीचर है, आपको कुछ नहीं करना है, स्पेस को दबा के रखना है, ये Cursor Control आपको दिख जाएगा, आप इजीली इसको यहाँ से मेंटेन कर पाएंगे। आप चाहें इसको नहीं दबाते तो भी आप इसको इजीली कीबोर्ड के थ्रू भी इजीली मूव करके इसको मेंटेन कर पाएंगे। तो उसके लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे आना है जनरल मैनेजमेंट में। जनरल मैनेजमेंट में आने आने के बाद आपको यहाँ पर आना है लैंग्वेज एंड इनपुट में, एंड उसके बाद आपको ऑन स्क्रीन कीबोर्ड में आना है। उसके बाद आपको अपने Samsung keyboard में आना है। उसके बाद आप नीचे देखेंगे स्वैप टच एंड फीडबैक का जो ऑप्शन लिखा है उस पर जाना है। उस पर जाने के बाद आप यहाँ पर सबसे ऊपर आ रहा है कीबोर्ड Swipe Control, जो कि नो Swipe Control होता है या swipe to type automatic default पे रहता है, जो कि मैंने इसको Cursor Control पे कर दिया है। उसको इनेबल करने के बाद कुछ नहीं करना, इनेबल हो जाएगा। इनेबल करने के बाद आप जाएंगे वापस आप इसको यूज़ करके देखेंगे तो ये देखिए यहाँ से इनेबल हो चुका है। तो ये बहुत ही अच्छा फीचर है। ये जो आप टाइपिंग करते हैं ये बहुत यूज़फुल फीचर है, तो आपको बहुत मज़ा आएगा इस फीचर को ऑन करने के बाद, चलाने के बाद। तो दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो please like share and comment ज़रूर करें, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें। Thank you दोस्तों।